Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Students ये सॉल्यूशन जो है वो एक्सरसाइज टू सी का है, वो मैंने गलती से वन सी उसमें लिख दिया है, तो स्टूडेंट इस, इसको टू सी का ही सॉल्यूशन समझा जाए। Thank you students. Objective type question हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सॉल्यूशन है, देखिए वन अपॉन टू की पावर माइनस टू। अब स्टूडेंट पावर को प्लस करने के लिए इसको रिवर्स कर देंगे, तो ये आ जाएगा टू अपॉन वन की पावर टू, सेम इसको कर देंगे, ये पावर टू हो जाएगा और इसको करेंगे तो ये फोर अपॉन वन की पावर टू हो जाएगा। अब स्टूडेंट देखिए ये हो गया फोर और ये हो गया नाइन और ये हो गया सिक्सटीन, तो ये आ गया आपका ट्वेंटी नाइन इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। तो अब स्टूडेंट इसमें जो ऑप्शन है वो सी है, तो इसका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अब स्टूडेंट सॉल्व करते हैं सेवन नंबर, तो इसी तरीके से इसको करना। देखिए वन अपॉन थ्री की पावर माइनस थ्री है, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन वन की पावर थ्री माइनस ये हो जाएगा टू अपॉन वन की पावर थ्री, फिर ये इस तरीके से, और डिवाइडेड बाई वन अपॉन फोर की पावर माइनस थ्री है। एंड इसको लिख सकते हैं फोर अपॉन वन की पावर थ्री। अब इसको देखिए सॉल्व कर दीजिए तो थ्री की पावर थ्री जो है वो ट्वेंटी सेवन आएगा और टू की पावर थ्री है वो एट आएगा, और इसको डिवाइडेड बाई अब ये हो जाएगा सिक्सटी फोर। अब इसमें से स्टूडेंट इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये आ जाएगा कितना, नाइनटीन अपॉन सिक्सटी फोर। तो ये स्टूडेंट्स इसका नाइनटीन अपॉन सिक्सटी फोर जो है वो आंसर होगा। तो इसका ऑप्शन जो है वो ए करेक्ट है स्टूडेंट्स। सो नाउ स्टूडेंट्स अब स्टार्ट करते हैं question number eight. So student in this question देखिए माइनस वन बाई टू की पावर टू, फिर इसकी पावर माइनस टू, और तो जितनी भी पावर होती हैं स्टूडेंट्स, जितनी भी पावर होती है उन सबका मल्टीप्लाई कर देते हैं एक बार में। तो माइनस वन बाई टू की पावर देखिए टू और टू माइनस टू तो माइनस फोर, और इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो फोर आएगा। तो अब माइनस वन बाई टू की पावर फोर, चूँकि इसकी पावर इवन है इसलिए इसकी वैल्यू प्लस में आएगी, तो ये हो जाएगा one upon sixteen students answer हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो ए है वो करेक्ट है। अब नाइन को सॉल्व करने के लिए student the value of x, हमें इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड करना है फॉर विच। तो अब देखिए स्टूडेंट इनके बेस जो है वो इक्वल हैं, तो इनकी पावर ऐड हो जाएंगी, तो ये आ जाएगा सेवन अपॉन ट्वेल्व इसकी power minus four plus three x, चूँकि अनइक्वल क्वांटिटीज स्टूडेंट वो ऐड नहीं होती हैं, और ये आ जाएगा सेवन अपॉन ट्वेल्व की पावर फाइव। अब बोथ साइड के बेस जो है वो सेम है, तो इसलिए पावर आपस में इक्वल हो जाएंगी। So minus four plus three x is equal to five, so three x is equal to five plus four, तो ये हो जाएगा student three x is equal to nine, तो x is equal to nine upon three, तो एक्स कितना आ गया, जो थ्री है वो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर जो टेन है इसमें दिया है कि इफ टू की power three x minus one plus ten divided by seven is equal to six, तो हमें इसमें वैल्यू फाइंड करना है एक्स की स्टूडेंट। तो देखिए इसको हम लिखेंगे टू की power three x minus one plus ten upon seven equal to six. अब स्टूडेंट इसका हम कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो टू की power three x minus one plus ten is equal to forty two, तो टू की power three x minus one is equal to आएगा student forty two minus ten, तो ये हो जाएगा टू की power three x minus one is equal to thirty two. अब स्टूडेंट्स यहाँ पे बेस जो है टू है, तो यहाँ पर भी बेस टू आना चाहिए, तो इसलिए थर्टी टू को हम लिख सकते हैं। देखिए टू की पावर फाइव, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, तो ये हो जाएगा टू की पावर फाइव स्टूडेंट्स। तो बस अब इनके बेस सेम है तो इसलिए पावर भी इक्वल हो जाएंगी, तो three x minus one is equal to five, so three x is equal to five plus one students, तो ये हो जाएगा three x is equal to six, so x is equal to six upon two, तो थ्री स्टूडेंट्स आंसर आ जाएगा। अब जो क्वेश्चन नंबर एलेवन है उसमें स्टूडेंट दिया है कि टू अपॉन थ्री की पावर ज़ीरो, तो स्टूडेंट किसी भी नंबर की पावर अगर ज़ीरो हो तो उसकी वैल्यू हमेशा वन होती है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। और इसका जो ऑप्शन है स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर टेन का, टेन का ऑप्शन एक मिनट, थ्री एक्स माइनस वन, तो x is equal to two आएगा स्टूडेंट, यहाँ पर ये थ्री हम इसमें पुट कर देंगे तो यहाँ पर टू आएगा, ये मिस्टेक हो गई थी स्टूडेंट, सॉरी। तो अब इसका जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, सी ऑप्शन करेक्ट है स्टूडेंट्स। ट्वेल्व सॉल्व करते हैं तो students minus five upon three की पावर माइनस वन है, तो स्टूडेंट इस पावर को प्लस में बनाने के लिए हम इसको लिख देंगे माइनस थ्री अपॉन फाइव, यही इसका स्टूडेंट्स आंसर होगा। तो जो ट्वेल्व का आंसर है वो हो जाएगा सी, इसका भी ऑप्शन सी करेक्ट है। अब thirteen student minus one upon two की पावर थ्री है, तो अब इसमें ये पावर पॉजिटिव है तो माइनस वन बाई टू को हमें थ्री टाइम्स लिख के मल्टीप्लाई कर देना है।
माइनस वन बाई टू, क्योंकि अगर स्टूडेंट इसकी पावर ऑड है तो ये हमेशा माइनस में आएगा, तो माइनस वन अपॉन एट जो है वो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो है वो डी करेक्ट है। अब इसी तरीके से स्टूडेंट देखिए minus three upon four into minus three upon four, तो ये आएगा नाइन अपॉन सिक्सटीन। ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नाइन अपॉन सिक्सटीन। तो इसका ऑप्शन जो है वो स्टूडेंट्स बी ऑप्शन करेक्ट है। अब इसके बाद स्टूडेंट सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो देखिए क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन है उसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा स्टूडेंट्स, फिफ्टीन को सॉल्व करने के लिए देखिए इसको हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। तो जब भी किसी नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना पड़ता है तो जो नंबर उसमें यूज हुआ है, जैसे ये थ्री सिक्स सेवन नंबर यूज हुआ है तो इसको वन और टेन के बीच में लिखते हैं। तो डेसिमल को कितने पॉइंट स्टूडेंट एक्सपेंड करना पड़ेगा, एक दो तीन चार। अब देखिए यहाँ पर हमें डेसिमल लाना है, यहाँ पर, यहाँ तो हम देखिए कितने one two three four five six, तो कितने पॉइंट हमने डेसिमल यहाँ थ्री पॉइंट सिक्स फोर, तो हमें जो है डेसिमल को रिप्लेस करना पड़ा स्टूडेंट सिक्स पॉइंट। अब आप इसमें बोलोगे कि डेसिमल है कहाँ, तो कोई भी नंबर जैसे स्टूडेंट ट्वेंटी दिया है तो इसको हम ट्वेंटी पॉइंट जीरो लिख सकते हैं। ट्वेंटी को क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी पॉइंट जीरो। तो इसी तरीके से इसके आगे पॉइंट लगा के जीरो लिख देते हैं। फिर उस डेसिमल को हमें one two three four five six, तो ये पावर माइनस की आएगी। अब स्टूडेंट पावर माइनस की क्यों आएगी, क्योंकि ये नंबर बड़ा है और जब हमने इस बड़े नंबर को छोटा किया, ठीक है, नहीं सॉरी स्टूडेंट्स, ये पावर जो है प्लस की आएगी, क्योंकि जब बड़े नंबर को हम छोटा करेंगे तो पावर प्लस में आएगी और अगर छोटे नंबर को हम बड़ा करेंगे तो पावर माइनस में आएगी। तो स्टूडेंट क्योंकि हम जब लेफ्ट साइड में डेसिमल को रिप्लेस करते हैं तो पावर प्लस में आती है और जब राइट साइड में उसको हम रिप्लेस करते हैं तो पावर माइनस में आती है। ये इस तरीके से भी हम इसको समझ सकते हैं। अब स्टूडेंट्स इसी तरीके से हमें सिक्सटीन को लिखना है, तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर सी स्टूडेंट्स करेक्ट है ऑप्शन। फिर इसके बाद sixteen zero point zero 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 four six three. अब स्टूडेंट डेसिमल यहाँ है और इसको हमें लाना है फोर के बाद, यहाँ इस फोर के बाद जो है डेसिमल लाना है। तो देखिए one two three four five, कितने प्लेस हमने इसको रिप्लेस किया, फोर पॉइंट सिक्स थ्री, यानी नंबर को हमने छोटे नंबर को बड़ा बनाया या राइट साइड में रिप्लेस किया तो पावर जो है वो माइनस में आएगी। तो पावर कितनी होगी माइनस में, चूँकि one two three four five, अब ये देखिए वन और टेन, फोर पॉइंट सिक्स थ्री जो हमने लिखा है ये स्टूडेंट वन और टेन के बीच में होगा। किसके बीच में होगा? ये वन और टेन के बीच में आ जाएगा। तो four point six three into ten to की पावर माइनस फाइव, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। अब स्टूडेंट्स इसको यूजुअल फॉर्म में लिखना है, तो किसी भी चीज़ को यूजुअल फॉर्म में लिखना है तो उसके ऊपर पावर प्लस की है, तो टेन की पावर फोर का मतलब है वन के बाद फोर जीरो। अब इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये डेसिमल चार डिजिट आज ये आ जाएगा। तो इस नंबर को हम लिख सकते हैं थ्री पॉइंट सिक्स सेवन। देखिए वन टू थ्री फोर, चार डिजिट के बाद आ गया, तो थ्री पॉइंट सिक्स सेवन जो है ये स्टूडेंट्स इसका आंसर आ जाएगा। इस तरीके से हमें लिखना था। तो ये स्टूडेंट्स वन सी जो है, जो एक्सरसाइज थी आपकी, ये करेक्ट हो गई। अब स्टूडेंट्स ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स।